दोस्तों, मैं Saurabh Malik आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज Mix GK में हम देखेंगे टॉप 25 ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि बहुत बार रिपीट होते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना और 25 में से आप लोग कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, नागार्जुन सागर प्रोजेक्ट किस नदी पर स्थित है? आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है, तो जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए। देखिए, नागार्जुन सागर प्रोजेक्ट किस नदी पर स्थित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कृष्णा नदी पर, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। I hope कि आप सबने भी यही आंसर लगाया होगा। दूसरा क्वेश्चन आता है, बी डी सावरकर ने 1904 में अभिनव भारत की स्थापना कहाँ की है? जल्दी से आंसर बताइए। आपको हर एक क्वेश्चन में दोस्तों 3 से 4 सेकंड का समय मिलेगा ताकि आप उस क्वेश्चन को, अ, जो आंसर है वो कमेंट बॉक्स में बता सकें। तो बी डी सावरकर ने 1904 में दोस्तों अभिनव भारत की स्थापना कहाँ की है? तो राइट आंसर रहेगा लंदन में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन आता है, टीकाकरण की खोज किसने की? मेरे प्यारे दोस्तों टीकाकरण की जो खोज है वो किसने की है? जल्दी से आंसर बताइए। मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर रहेगा एडवर्ड जेनर ने, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 4 आता है, पीलिया रोग से संबंधित अंग है। कमेंट बॉक्स में आंसर आना चाहिए भाई सभी का। पीलिया रोग से संबंधित अंग कौन सा है? तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? यकृत, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 आता है, अकबर ने जजिया कर की समाप्ति किस वर्ष की? दोस्तों अकबर ने जजिया कर की समाप्ति किस वर्ष की? तो राइट आंसर क्या रहेगा? मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 1564 में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा भाई। ठीक है, देखिए अगर आप लोग किसी भी वीडियो का PDF Download करना चाहते हैं तो Only Top Study app को Download करिए, 5 स्टार की दोस्तों रेटिंग करिएगा। इसके बाद आपको सारी यूट्यूब की जो वीडियोस हैं उनकी PDF फ्री में मिलना स्टार्ट हो जाएगी। डेली Current Affairs की PDF भी मिल जाएगी और जॉब अपडेट्स और भी बहुत सारी चीज़ें हैं Only Top Study app पर जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती है। जो हमारी मास्टर PDF है दोस्तों 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की, जिसमें आपको सारे सब्जेक्ट अच्छे से कवर कराए गए हैं, ये हमारी पेड PDF है, डेढ़ सौ रुपये में आपको मिलती है और हमारी वेबसाइट से आप इसको ले सकते हैं। वैसे मैंने इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है या फिर हमारे व्हाट्सअप नंबर से भी ले सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो ये वीडियो दोस्तों रेगुलर 9 बजे आती है Only Top Study चैनल पर, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना।
दोस्तों छठा क्वेश्चन आता है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच का समय सीमा कितने मिनट निर्धारित किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, जो अभी एग्जाम चल रहा था दोस्तों एसएससी का, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी ने इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बता दिया होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सत्तर मिनट दोस्तों, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात आता है, राष्ट्रीय योज-, रोजगार गारंटी योजना का शुभारंभ किस वर्ष हुआ था? दोस्तों राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना का जो शुभारंभ है वो किस वर्ष में हुआ था? तो राइट आंसर इज, फटाफट बता दीजिए भाई, 2006 में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, गैसों के दाब को किस यंत्र से मापा जाता है? दोस्तों गैसों के दाब को किस यंत्र से मापा जाता है? तो राइट आंसर इज बिल्कुल सही, मैनोमीटर से, यानी कि दोस्तों ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? दोस्तों सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है, जल्दी से आंसर बताइए। तो राइट आंसर इज कोलकाता, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है? मेरे प्यारे दोस्तों मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? मेरे प्यारे दोस्तों जबलपुर में है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, ट्रिप्सिन का निर्माण कहाँ होता है? ट्रिप्सिन का निर्माण दोस्तों कहाँ पर होता है, जल्दी बताइए। तो ये होता है अग्नाशय में, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार आता है एग्जाम में। अगला क्वेश्चन आता है, इबादत खाना की स्थापना अकबर के द्वारा कब की गई? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? 1575 में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? फटाफट आंसर जरूर बताया करें। देखिए मैं बहुत बोलता हूँ आंसर बताने के लिए, उसके बावजूद भी बहुत कम स्टूडेंट ऐसे हैं जो आंसर करते हैं। जब तक आप आंसर नहीं करेंगे, प्रैक्टिस नहीं करेंगे दोस्तों मज़ा नहीं आने का है आपको टेस्ट लगाने में। जब आप सारे क्वेश्चंस के आंसर करेंगे, कुछ गलत होंगे कुछ सही होंगे, बहुत मज़ा आएगा। आप ऐसा करके देखिए। और अगर आपको टॉपिक वाइज सारी चीज़ें पढ़नी है बिल्कुल एकदम स्टार्टिंग से, तो मैंने हर, अ, सब्जेक्ट पर दोस्तों प्लेलिस्ट बना रखी है। हिस्ट्री की अलग है, पॉलिटी, ज्योग्राफी, Science, सब कुछ अलग-अलग प्लेलिस्ट में दिया गया है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पेरिस, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, नरेगा का नामकरण मनरेगा किस वर्ष किया गया?
बहुत इंपॉर्टेंट है ये, जो अभी एग्जाम चल रहे हैं ना दोस्तों, रिसेंटली जितने भी एग्जाम हो रहे हैं उन पर आधारित ये सारी वीडियोस लेके आ रहा हूँ, क्योंकि जो पैटर्न पूछे जा रहे हैं, जिस पैटर्न के क्वेश्चन आंसर्स, वही कराने का मजा है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर क्या है? 2009 में। अगर आप लोगों ने बी राइट आंसर लगाया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना। पंद्रहवा क्वेश्चन है, भारत में सीमेंट का प्रथम कारखाना 1904 में कहाँ स्थापित किया गया था दोस्तों? बहुत ही जबरदस्त, जल्दी बता दीजिए भाई, कहाँ पर लगा था पहला सीमेंट का कारखाना? सबने आंसर कर दिया, मद्रास दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, विक्टोरिया द्वीप किस महासागर में स्थित है? जल्दी बताइए। देखिए विक्टोरिया द्वीप किस महासागर में स्थित है? तो राइट आंसर इज प्रशांत महासागर में, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17 है, राष्ट्रीय राजमार्ग वन किन दो शहरों को जोड़ता है? जल्दी बताइए। राष्ट्रीय राजमार्ग वन किन दो शहरों को जोड़ता है दोस्तों? राइट आंसर इज दिल्ली और अमृतसर को, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 है, मजदूर दिवस प्रत्येक वर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? फटाफट आंसर बताइए। मजदूर दिवस प्रत्येक वर्ष किस तिथि को मनाया जाता है दोस्तों? जल्दी से आंसर बता दीजिए। 1 मई को मनाया जाता है दोस्तों, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। और वीडियो को थोड़ा लाइक वाइक भी कर दिया करें, अपने दोस्तों के साथ में, भाई बहन के साथ में शेयर कर दिया करें। काफ़ी मेहनत से वीडियोस बना रहे हैं हम, ठीक है। तो विद-, अ, विद्युत धारा का एसआई मात्रक बताइए। विद्युत धारा का एसआई मात्रक मेरे प्यारे दोस्तों हो जाएगा एम्पियर, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 20 है, वर्तमान समय में भारत सरकार को किस क्षेत्र से सबसे ज़्यादा आय हो रही है? जल्दी बताइए। तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर रहेगा, देखिए मैंने बताया था प्रथम, द्वितीय और तृतीय, ये तीन क्षेत्र होते हैं दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर तृतीय क्षेत्र में क्या आता है दोस्तों, जो सर्विस सेक्टर है वो तृतीय क्षेत्र में आता है। तो ये आपको याद रखना है, भारतीय सरकार को दोस्तों यहाँ से सबसे ज़्यादा इनकम होती है। तो राइट आंसर इज सी. ये बहुत बार एग्जाम रिपीट, एग्जाम में रिपीट होता है दोस्तों क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आता है, स्प्रिंग घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? बताइए जल्दी दोस्तों, स्प्रिंग घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? तो राइट आंसर इज स्थित ऊर्जा, यानी कि राइट आंसर इज बी. तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 22 है, अकबर द्वारा फतेहपुर सीकरी की स्थापना किस वर्ष की गई? अकबर द्वारा फतेहपुर सीकरी की स्थापना दोस्तों किस वर्ष की गई? तो राइट आंसर इज 1571 में दोस्तों, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत का पहला पायलट रहित यान का नाम क्या है?
भारत का पहला पायलट रहित यान का नाम क्या है दोस्तों? राइट आंसर इज बिल्कुल सही है, लक्ष्य है दोस्तों, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, सोनार का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? दोस्तों सोनार का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? तो राइट आंसर इज नौ संचालकों द्वारा किया जाता है दोस्तों, जो नाव चलाते हैं उनके द्वारा, यानी कि right answer is option C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर इज जनेवा, यानी कि ऑप्शन दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूँ, सबसे पहले तो अपना स्कोर बता दीजिए, 25 में से क्या स्कोर रहा है। और एक क्वेश्चन बताइएगा दोस्तों, गैसों के दाब को किस यंत्र से मापा जाता है? ये आपके लिए एक टेस्ट क्वेश्चन है, तो जल्दी से आंसर बता देना। और दोस्तों इस वीडियो का या फिर किसी भी वीडियो का PDF Download करना चाहते हैं तो Only Top Study App को Download कर लेना, और 5 स्टार की जैसे ही आप रेटिंग कर दोगे तो आपकी सारी PDF दोस्तों मिलना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, सारी PDF आपको फ्री मिल जाएगी और ये धीरे-धीरे और ज़्यादा PDF आ जाएगी आपके पास जब आप 5 स्टार की रेटिंग कर देंगे। अगर आपको एक साथ में 6000 क्वेश्चन आंसर्स की PDF चाहिए, जो हमारी पेड PDF है दोस्तों, तो 150 रुपीज़ में आप इसको परचेज कर सकते हैं। इसमें कंप्लीट हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, सारी चीज़ें इस, अ, में आपको मिल जाएगी। पूरा सिलेबस है, मतलब ये समझ लीजिए आप। इसको आप हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर से।